हेलो दोस्तों, आप सभी को बात करेंगे यहाँ पर stock market के लेटेस्ट बिग न्यूज़ के बारे में दोस्तों, जिसका इम्पैक्ट आज आपको stock market पर देखने को मिला है। और इतनी बड़ी गिरावट के पीछे भी यहाँ पर ऐसे पाँच रीज़न है जो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। देखिए, आज जो यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को मिला, ये आगे जाकर और यहाँ पर बड़ी गिरावट लेकर आएगा क्या, वो भी अंडरस्टैंडिंग करेंगे। और आप भी रेडी रहना दोस्तों, जो सिचुएशन आगे आने वाले है उसके लिए, क्योंकि यहाँ पर मार्केट करेक्शन में और कंटिन्यू कर सकता है क्या, जब ये आप रीज़न देखेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आप यहाँ पर इस वीडियो को पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना वेरी इंपॉर्टेंट ये वीडियो साबित होगा। जिनके पास यहाँ पर क्वांटिटीज अवेलेबल है किसी भी कंपनी के stock market से आप जुड़े हो डायरेक्टली इनडायरेक्टली, तो आप यहाँ पर ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर लेना। यहाँ पर हम पहले बात करेंगे, देखिए जो यहाँ पर डॉन जॉन्स है, जो यहाँ पर अमेरिका का stock market है, वहाँ पर करेक्शन ज़्यादा देखने को मिला था रात को, उसका भी इम्पैक्ट फर्स्टली एक थोड़ा नॉर्मली रीज़न है। और यहाँ पर उसके पीछे बड़े रीज़न क्या है, देखिए अभी डॉन जॉन ने भी यहाँ पर गिरावट दिखाई बोल तो कोई ना कोई रीज़न होगा। ऐसे ही कोई भी यहाँ पर stock market एक परसेंट डेढ़ परसेंट गिरता नहीं है। और यहाँ पर देखिए इतने बड़े जो यहाँ पर परसेंटेज है लगातार, आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता भी चलेगा ये कंटिन्यू डाउन ट्रेंड मार्केट के चल रहे हैं। अब तक यहाँ पर डाउन जोन जो यहाँ पर चलने वाला दोस्तों, यहाँ पर इसका फिफ्टी कितना है, छत्तीस हज़ार नौ सौ पचास का, और अभी इकतीस हज़ार आठ सौ पर चल रहा है। आप समझ रहे हैं इसमें भी बहुत बड़ा करेक्शन अभी तक देखने को मिला है, ग्यारह से बारह परसेंट तक का एक यहाँ पर रीज़न है। और इसी तरीके से हमारा इंडियन मार्केट भी इसको फॉलो करता है, आप देख भी सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखाना भी चाहूँगा, आज जो यहाँ पर करेक्शन देखने को मिला टू परसेंट के करीब का यहाँ पर निफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी जो यहाँ पर इंडेक्स है उसके अंदर ये भी आज करेक्शन में देखने को मिला। और उसी के साथ देखिए यहाँ पर सेंसेक्स बोलते तो यहाँ पर बीएसई वाला जो इंडेक्स है उसमें भी करेक्शन देखने को मिला है। तो आप बोलते होंगे अभी सर रीज़न क्या है, करेक्शन तो देखने को मिल रहा है। तो चलिए वो रीज़न भी यहाँ पर हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। ऐसे यहाँ पर बड़े वाले रीजंस अवेलेबल हो चुके हैं। दोस्तों देखिए यूएस तरफ से भी और इंडिया में भी कुछ ऐसी चीज़ें चल रही है जिसका असर आपको stock market में देखने को मिल रहा है। एक बात मैं आपको पहले बता दूं कि यहाँ पर जो करेक्शन है उसमें जो डॉलर की पूरी प्राइजेस बढ़ रही है उसका भी सबसे बड़ा इम्पैक्ट हो रहा है। आप बोलेंगे डॉलर के जो यहाँ पर प्राइस बढ़ने से इम्पैक्ट क्यों, क्योंकि देखिए अभी जो एशियन कंट्रीज़ है, अभी यहाँ पर कुछ ऐसे देश है जो यहाँ पर अपने जो करेंसी में पूरी तरीके से ट्रांजैक्शन करते हैं और नेशनल करेंसी बोलकर आप यहाँ पर देखेंगे तो ऐसे दो तीन ही करेंसी चलते ज़्यादा यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, उसमें डॉलर भी आता है। तो डॉलर के प्राइजेस बढ़ने से यहाँ पर देखिए डॉलर के मुकाबले अदर जो यहाँ पर जो भी यहाँ पर प्राइस रहती है, जो भी अलग अलग देशों के जो भी करेंसी होती है उसकी, वो डाउन हो रही है और डॉलर स्ट्रांग है और ज़्यादा बढ़ रहा है, तो उसका क्या हो रहा है, इम्पैक्ट होता है। जब यहाँ पर फॉरेन ट्रांजेक्शन होते हैं उसमें ज़्यादा इम्पैक्ट होता है और इसलिए यहाँ पर ये भी एक बड़ा रीज़न बन रहा है। आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं तो आपको पता चलेगा डॉलर के प्राइजेस है बोल तो हिक होने से, बढ़ने से ज़्यादा यहाँ पर उसका भी इम्पैक्ट पड़ता है। अभी देखिए US inflation falls less than estimates, तो यहाँ पर data release overnight show that US CPI, यहाँ पर देख सकते हैं उन्होंने यहाँ पर जो इन्फ्लेशन के बारे में जो डाटा रखा है यूएस सीपीआई तरफ से, वो भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है। और उसका भी यहाँ पर हमें जो आपको बता दूँ, जैसे कि इंडिया में रिजर्व बैंक ने जो यहाँ पर रेपो रेट के बारे में अनाउंसमेंट किया और यहाँ पर कंटिन्यू वैसा ही उधर भी देखने को मिल रहा है, यूएस में भी सेम सिचुएशन यहाँ पर नज़र आ रही है। और आपको बता दो कि यहाँ पर डॉलर की प्राइजेस बढ़ने की वजह से एशियन मार्केट फॉल हुआ, वो भी मैं आपको अभी समझा रहा था कि यहाँ पर डॉलर की प्राइजेस बढ़ रहे हैं बोलकर उसका भी इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। जापान का मार्केट रहने दो, यहाँ पर हांगकांग का रहने दो, इंडियन मार्केट रहने दो, साउथ कोरिया, ये ऐसे सभी भी यहाँ पर डाउन हो रहे हैं। अभी देखिए कंटिन्यूड जो यहाँ पर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर होते हैं उनका आउटफॉल आउटफ्लो यहाँ पर देख सकते हैं, एफ पी आई जो होते हैं उनका बोल तो बिकवाली ज़्यादा कर रहे हैं और यहाँ पर लगातार माल बेच रहे हैं। अभी आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों हो रहा है? अभी जो देखिए कोई भी बहुत से बड़े इन्वेस्टर ऐसे होते हैं कुछ कि जो यहाँ पर बैंक तरफ से लोन लेकर ऐसे बहुत अलग-अलग यहाँ पर चीज़ें कर कर क्या करते हैं, निवेश करते हैं, बहुत ज़्यादा निवेश होता है हज़ारों करोड़ों का। तो उसमें क्या है, यहाँ पर ये जो रेट बढ़ते हैं उससे इनका भी यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट रहेगा जिससे पैसा लेते हैं उनको देने के लिए इनका रेट बढ़ जाएगा, तो ये भी अपना यहाँ पर पैसा लगाने का थोड़ा रुका देंगे, कम करेंगे, जो है वो निकाल कर ले लेंगे। ये ऐसा चल रहा है अभी। और ये महंगाई का पूरा ज़माना बढ़ रहा है, तो यहाँ पर रिसेशन आने के लिए भी यहाँ पर ये ऐसे रीजंस अभी बन सकते हैं। अमेरिका में भी ऐसा ही देखने को मिला, तो यहाँ पर आपको पूरे वर्ल्ड में पूरी तरीके से रिसेशन देखने को मिल सकता है, बट ऐसा थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर होगा नहीं। बट देखिए यहाँ पर all eyes on Indian CPI reading the, यहाँ पर देखिए the day will see the release of the Indian April CPI reading which unlike to the US may raise over the previous reading. Nirmal, यहाँ पर देखिए Nirmal Bang institution equity said CPI inflation is likely to raise. अभी इन्फ्लेशन का रेट है देखिए 7.4% in April for, uh, from 6.95% in March.
तो यहाँ पर जो इन्फ्लेशन है, देखिए आज जो दस रुपए की चीज़ है वो एक महीने के बाद ही यहाँ पर थोड़ी बढ़ जा रही है, उसकी प्राइस बढ़ रही है। बोलते तो यहाँ पर लगातार चीज़ों के प्राइजेस बढ़ रहे हैं, जो वैल्यू है पैसे की वो कुछ भी नहीं, बट चीज़ों के जो यहाँ पर प्राइजेस वो बढ़ रहे हैं, इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर महंगाई बढ़ रही है, उसका पूरा इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यही चीज़ें देखिए यहाँ पर जो मार्केट में करेक्शन लेकर आ रहे हैं। तो आप यहाँ पर समझ रहे हैं क्या क्या यहाँ पर इम्पैक्ट कर रहा है, कौन सी चीज़ें हैं। ज़्यादातर देखिए यूएस और यहाँ पर इंडिया में भी अभी इन्फ्लेशन का जो असर हो रहा है महंगाई का, या अभी वॉर की सिचुएशन आप देख रहे हैं रशिया का, तो और भी यहाँ पर कुछ यहाँ पर फाइनल कुछ भी यहाँ पर आउटपुट नहीं निकला है, इसलिए वो और भी कितना आगे बढ़ेगा वो भी यहाँ पर प्रेशर क्रिएट कर रहा है। ऐसे बहुत से सिचुएशन अभी अंडर द प्रेशर में है, तो उसका यहाँ पर इम्पैक्ट हमें stock market पर वर्ल्ड वाइड पर देखने को मिल रहा है। ऐसा नहीं कि देखिए खाली हमारा stock market गिर रहा है या हमारा ही यहाँ पर जो निवेश किए वाला यहाँ पर कंपनी का स्टॉक गिरता तो अलग बात है, सभी झुंड में गिर रहे हैं, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, अच्छे अच्छे बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक आप सेलेक्ट कीजिए पचास तीस परसेंट वाले, और यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से क्वांटिटी उठाकर आप देखते रहिए, आगे आपको ग्रोथ ज़रूर देखने को मिलेगी। Thank you so much.